नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SK agriculture में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे सरसों की खेती के बारे में और सरसों की खेती में पर्टिकुलर बात करने वाले हैं अंतिम पानी को लेकर कि अलग-अलग ज़मीनों के अनुसार सरसों की फसल में किस टाइम पर आखिरी पानी लगाना चाहिए ताकि हमारी पैदावार को पर किसी भी प्रकार का कोई इफेक्ट ना पड़े, अच्छी पैदावार हमको मिले। देखिए किसान भाइयों, अलग-अलग ज़मीनों के अनुसार आखिरी पानी लगाना काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आप जो है ज़्यादा लेट पानी लगाओगे तो भी सरसों टूटेगी और अगर आपने जल्दी पानी लगाकर छोड़ दिया तो भी दाना भराव में प्रॉब्लम आ जाएगी। तो आज की इस वीडियो को आप आखिर तक देखते रहिए, क्लियर हो जाएगा आपके लिए ये जानना समझना कि सरसों में अलग-अलग ज़मीनों के अनुसार आखिरी पानी कब देना चाहिए। उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर दबाइए ताकि आगे भी आपको खेती से संबंधित हर प्रकार की वीडियो देखने को मिलती रहे। किसान भाइयों, हमारा जो एग्रीकल्चर ग्रुप है उसमें भी बहुत सारे किसान भाई अपने सरसों की जो फ़ोटो है वो क्लिक करके डालते हैं और पूछते रहते हैं कि हमको जो है इसमें आखिरी पानी कब लगाना चाहिए। तो मैं आपको इस वीडियो में वही बताने वाला हूँ। और यहाँ पर जो वीडियो क्लिप आप देख रहे हो वो हमारे ही खेत की है और हम भी जो है हमारी सरसों को अभी जो है हाल ही में आखिरी पानी लगा रहे हैं। तो देखिए किसान भाइयों, यहाँ पर आपको आ, किसी की देखा देखी काम करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा ना हो कि आप ऐसा कोई वीडियो देखते हो या फेसबुक पर कहीं पर भी ऐसी पोस्ट देखते हो जिसमें ये बताया जाता है कि फूल वाली अवस्था के बाद सरसों को पानी की आवश्यकता नहीं पड़ती है, तो हो सकता है कि उस ज़मीन का फ़र्क हो। आपके पास जो ज़मीन है वो बिल्कुल हल्की ज़मीन है तो वो काम तो आपके होगा नहीं। तो यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि अगर आपकी ज़मीन हल्की है, रेतीली मिट्टी है, लाल मिट्टी है, पथरीली मिट्टी है, ढलान वाले खेत हैं, तो ऐसी ज़मीन में कभी भी आपको जो है फूल वाली अवस्था पर पानी लगाकर फसल को छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। अगर बारिश वगैरह आ जाती है उसके बाद तो वो एक अलग बात रही, लेकिन अगर आपकी जो अभी मैंने बताया ऐसी ज़मीन है तो जब तक आपके सरसों में सभी फलियां ना हो जाए, यानी कि जब तक फलियां हरी रहनी चाहिए और दाना भराव का समय जब शुरू होता है उस टाइम पर आखिरी पानी आपको अपनी सरसों की फसल को देना है, जैसा आप इस वीडियो क्लिप में भी देख पा रहे हो। और ज़मीन बिल्कुल हल्की है, बिल्कुल रेतुली मिट्टी है, लाल मिट्टी है और ढलान वाला खेत है। तो यहाँ पर जो है फलियाँ ही फलियाँ हो चुकी है, दाना भराव का टाइम चल रहा है और आखिरी पानी लगाया जा रहा है। तो ऐसा ही आपको भी करना है अगर आपकी ज़मीनें हल्की हैं तो। रही बात उन ज़मीनों की जिनमें जो है महीने भर तक पानी की आवश्यकता नहीं हो नहीं पड़ती है, ज़्यादा समय तक पानी को स्टोर करके रख सकती है, गहराई वाली मिट्टी होती है, अच्छी मिट्टी होती है, तो वह किसान भाई जब फूलों का जो है पूरी तरीके से फूल आ जाए और 10-20 परसेंट जब फलियां बन जाती हैं, उस टाइम पर अपनी फसल को आखिरी पानी लगाकर छोड़ दे। उसके बाद पानी ना लगाए, क्योंकि उस ज़मीन में अगर लेट पानी लगाओगे तो सरसों टूटेगी और अगर हल्की मिट्टी में लेट पानी नहीं लगाया तो दाना भराव में प्रॉब्लम आ जाएगी, पैदावार कम निकलेगी। तो ज़मीन के अनुसार पानी लगाइए और इससे जो है आपकी सरसों में किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होगा और अच्छी तरीके से दाना भराव भी हो जाएगा। अब यहाँ पर एक सवाल और किसान भाई जो करते हैं हमसे, वो ये करते हैं कि क्या हम हमारी सरसों की फसल में पोटेशियम डालें? हमने जो है बुआई डीएपी डाल के कर दी थी, तो अब क्या दाना भराव में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी, क्या पोटेशियम का उपयोग करें? तो देखिए, जो एनपीके का जीरो जीरो पचास आता है उसका स्प्रे होता है हालांकि, लेकिन इतनी बड़ी फसल में आप स्प्रे करोगे कैसे, ये भी एक बहुत बड़ी समस्या होती है। तो स्प्रे तो करना काफ़ी डिफ़िकल्ट काम होगा ये, लेकिन अगर आप डालना ही चाहते हो कि आप पोटेशियम देना चाहते हो तो चार से छः किलो एन पी के जीरो जीरो पचास का घोल तैयार करें प्रति एकड़ के हिसाब से, और उसको टोंटी की मदद से या टंकी की मदद से पानी के साथ में ज़मीन से भी आप दे सकते हो। इसमें डोज बढ़ जाएगा क्योंकि स्प्रे में तो एक किलो ही आता है, लेकिन आप चार से छः किलो पानी के साथ में ज़मीन से दे सकते हो पोटेशियम। इससे जो है अगर आपको ऐसा लगता है कि दाना भराव में कोई प्रॉब्लम आ सकती है तो वो नहीं आएगी, अंतिम पानी के समय आप दे सकते हो। तो उम्मीद है किसान भाइयों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।